नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं अंकित अवस्थी, आप हैं मेरे साथ में आज की एक खास तिथि पर एक खास घटना का जिक्र करने के लिए। तिथि है 30 जनवरी 2023। चर्चा इसलिए क्योंकि आज ही के दिन nathuram Godse के द्वारा महात्मा गाँधी जी को गोली चलाकर मारा गया था। यानी कि आज का यह सेशन अपने आप में एक पुण्य तिथि विशेष है। जिस प्रकार से हमने आपके सामने लाल बहादुर शास्त्री जी की, जिस प्रकार से हमने आपके सामने बार्क के संस्थापक जो भाभा रहे हैं उनकी तमाम की जीवनी आपके साथ में डिस्कस की हैं और उनके साथ के तत्कालीन घटनाक्रम डिस्कस किए हैं, उसी तर्ज पर आज आपके साथ nathuram Godse ने महात्मा गाँधी को क्यों मारा यह आपके साथ साझा करने जा रहे हैं। साथियों, अक्सर हम लोगों ने अपने इतिहास में बहुत कुछ महात्मा गाँधी के बारे में सुना है। nathuram Godse भी सामान्यतया सुर्खियों में आजकल आ जाते हैं, लेकिन आज के सेशन से पहले ही मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूं, और डिस्क्लेमर ये है कि इनमें से जो भी जानकारी आपके साथ साझा की जा रही है, इनके सभी के सोर्सेज इस सेशन के खत्म होने के बाद मैं आपको एक पेज पर लिख कर दे दूंगा, जो कि आपको कंटेंट के साथ हमारे टेलीग्राम चैनल Ankit Avasthi sir पर प्राप्त हो जाएंगे। इसी वजह से आप इस सेशन को सुनते समय और देखते समय कृपया करके किसी भी प्रो बायस का शिकार ना हो। आप फिलहाल इसलिए सुने क्योंकि जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूं ये ऑलरेडी मीडिया में अवेलेबल है। इसमें मेरे निजी विचार आपको सुनाने के नाम पर कुछ नहीं है। जो जानकारी है वो शब्दशः मैं कंटेंट से आपके साथ साझा करने जा रहा हूं। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, आज के सेशन में महात्मा गांधी, जिनका जन्म 2 अक्टूबर 1869 को हुआ, 30 जनवरी 1948 को इनका देहांत हुआ क्योंकि इनकी हत्या हुई थी और हत्या करने वाला कोई और नहीं nathuram Godse था। इसी वजह से इसे मार्टियर डे के रूप में मनाया जाता है। जिस समय इनका देहांत हुआ उस समय अखबारों की सुर्खी बनी गांधी इज शॉट डेड। वहीं न्यूयॉर्क टाइम्स की अमेरिका वालों ने खबर छापी Gandhi is killed by a Hindu, India shaken, world mourn, 15 days in riots rioting in Bombay. इसी प्रकार से अन्य अखबारों ने खबरें छापी। इधर की तरफ कांग्रेसमैन है, इधर की तरफ डॉन जो पाकिस्तान का न्यूज़पेपर है, Mahatma Gandhi a martyr to assassin bullet. आप यहां पर तमाम न्यूज़पेपर्स की कटिंग देख रहे हैं जो पूरी दुनिया के अंदर उस समय सुर्खियों में आ गई। The statesman लिखता है महात्मा गांधी, महात्मा शॉट डेड, ये सारी चीजें। और यहां लिखा आता है Marathi Hindu said to be assailant. इस प्रकार की खबरें दुनिया भर के अंदर प्रकाशित होना शुरू होती हैं। यानी यह अंतर्राष्ट्रीय रूप से एक बहुत बड़ी घटना थी, दुर्घटना थी। निश्चित ही भारत के लिए तो बड़ी थी ही, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय रूप से भी इसने जहां तहां अखबारों के अंदर अपनी सुर्खियां बटोरी थी। देश के स्वतंत्रता संग्राम में अहम भूमिका निभाने वाले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का निधन आज ही के दिन 30 जनवरी 1948 को हुआ था। वे दिल्ली में nathuram Godse के द्वारा प्रार्थना सभा में गोलियां चलने से मारे गए थे। इसके साथ साथ यहां पर यह बात कही जाती है कि जब महात्मा का देहांत हुआ तो उन्होंने अपने अंतिम शब्दों में जो शब्द कहे वो शब्द थे, हे राम। 2 अक्टूबर अठारह के अंदर गुजरात में जन्मे, पोरबंदर के अंदर जन्मे महात्मा गांधी इंग्लैंड में अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त किए थे। देश में हो रहे अत्याचारों को देखकर ब्रिटिश शासन के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम का हिस्सा बने थे और सत्य और अहिंसा का परिचय देते हुए वे देश भर के अंदर स्वतंत्रता संग्राम को लीड करते हुए चल रहे थे। उनके द्वारा आजादी के लिए जो सबसे ज्यादा प्रयोग में ली जा रही चीजें थी उनमें सत्य और अहिंसा सर्वोपरि थी। अहिंसा के बारे में वो ये कहा करते थे कि अहिंसा किसी कमजोर की निशानी नहीं बल्कि एक ताकतवर की निशानी है। अर्थात अहिंसा उन्हीं लोगों पर शोभा देती है जिनके पास में ताकत होती है। उनके तर्कों को अगर विस्तार से समझा जाए तो उनका तर्क था कि अहिंसा भारतवासी जो इतनी बड़ी संख्या में है अगर वो करते हैं तो अंग्रेजों में स्वतः ही मन के अंदर ये भय बैठ जाएगा कि अगर हिंदुस्तानी हिंसक हो गए तो क्या होगा। यही कारण है कि Gandhi ji के द्वारा 1942 में फिर करो और मरो के सिद्धांत पर भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया। मैं आज महात्मा गाँधी जी के इतिहास से आपको अवगत नहीं कराऊंगा क्योंकि तमाम परीक्षाओं के अंदर तमाम प्रकार की जितनी भी कंटेंट आप लोग अध्ययन करते हैं उनमें महात्मा गाँधी जी के बारे में बहुत कुछ लिखा और पढ़ा गया है। आज भारत के नोट पर महात्मा गाँधी जी हैं। आज के सेशन में मैं आपको उस शख्स से अवगत कराऊंगा, उस शख्स से उपलब्ध उप के बारे में उपलब्ध जानकारी से अवगत कराऊंगा जिन्होंने महात्मा गांधी को गोली मारी थी। चलिए आगे की जानकारी करते हैं। साथियों, दांडी मार्च से लेकर के सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सभी वो प्रमुख आंदोलन थे जो Gandhi ji के द्वारा ब्रिटिश शासक की चूल्हे हिलाने के लिए काम में लिए जा रहे थे। अक्सर यह माना जाता है कि Gandhi ji के द्वारा जो कई बार अनिश्चितकालीन अनशन किया गया उससे अंग्रेजी जड़ों, अंग्रेजी सरकार की पूरी तरह जड़ें हिल गई थी। साथियों, यह भी माना जाता है कि Gandhi ji की हत्या के पीछे जो व्यक्ति जिम्मेदार था वो स्वयं भी Gandhi ji के विचारों से काफी ज्यादा प्रभावित था। और तो और शुरुआती समय में जब Gandhi ji के द्वारा अनशन या फिर जिस प्रकार की मतलब जो रैलियां निकाली जाती थी या शासन विरोधी जो कार्यक्रम किए जाते थे उनमें nathuram Godse congress की तरफ से अपने क्षेत्रों में रैलियों का आयोजन किया करता था। ये सारी बातें आज के सेशन में हम जिक्र में लाएंगे क्योंकि इस कहानी का अंत यहां होता है जब महात्मा गाँधी जी की हत्या हो जाती है। उस हत्या के बाद क्या हुआ वो बात भी हम आज के सेशन में साझा करेंगे क्योंकि nathuram Godse उसके एक साल बाद फांसी पर लटकाए गए थे। यानी कि nathuram Godse Gandhi ji की हत्या के बाद से अगले एक साल तक कोर्ट के ट्रायल में थे और उस ट्रायल में जो उन्होंने बातें कही, हालांकि वो आज तक प्रकाशित नहीं हो पाई हैं, कुछ पत्रकार जो उस समय ट्रायल के समय प्रेजेंट थे उन्होंने अपने द्वारा उन बातों को प्रकाशित करने का प्रयास किया है, लेकिन कहा जाता है कि nathuram Godse ने गांधी को क्यों मारा, इस विषय पर उन्होंने एक 93 पेज का एक स्टेटमेंट लिखकर कोर्ट को सबमिट किया था, यह मानते हुए कि जिस दिन दुनिया इसको पढ़ लेगी उस दिन गांधी की मौत को सही ठहराएगी। यह कहते हुए nathuram Godse के द्वारा अपना स्टेटमेंट दिया गया था कोर्ट के सामने। हालांकि तत्कालीन सरकार के द्वारा, जो कि पंडित नेहरू प्रधानमंत्री हुआ करते थे, उनके आदेश पर उस स्टेटमेंट को पूरे देश में कभी छपने नहीं दिया गया और वो आज तक गायब है। फिलहाल के लिए जो तर, जो जानकारियां आज बाहर आती हैं वो जानकारियां गोडसे के द्वारा दिए गए बयान जो मौखिक थे और उस समय कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को जो लोग सुन रहे थे, जो पत्रकार प्रेजेंट थे या उनके खुद के भाई जो कि बाद में एक लेखक बने, उनके द्वारा जानकारियां बाहर निकाली गई हैं। तो जो जानकारियां वर्तमान में उपलब्ध हैं कि गोडसे ने गांधी को क्यों मारा, वो जानकारियां मार्केट में है तो सही, लेकिन वो स्वयं गोडसे वाली जानकारियां नहीं हैं। इसी वजह से हम आपको एक किताब सजेस्ट कर रहे हैं जिसमें गोडसे की उन पंक्तियों का संकलन किया गया है कि why i killed gandhi. इस पुस्तक के अंदर उन बातों को फोकस किया गया है और यह पुस्तक अवेलेबल है Kukufm पर, जिसे संभवतया आपने अभी तक डाउनलोड कर लिया होगा। लिंक जिसका डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में पिन किया गया है। यह वही प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर बेहतरीन किताबें, दस हजार किताबें ऑडियो बुक के रूप में आपके लिए उपलब्ध हैं, जिन्हें आप कभी भी, चाहे आप ड्राइव कर रहे हो तो आपने एफएम को प्ले किया वैसे आप प्ले कर सकते हैं, स्क्रीन लॉक करके आप इसे प्ले कर सकते हैं, इस बुक को सुन सकते हैं। इतना ही नहीं, आप इस बुक से पढ़ करके नोट्स भी बना सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन पर ही नोट्स का फीचर भी आता है। साथियों, फिलहाल के लिए यह बुक आपके लिए उपलब्ध है। ना केवल ये, बल्कि इसके साथ और दस हजार किताबें 49 रुपीस में आपके लिए उपलब्ध हैं। 99 रुपीस का मासिक subscription होता है, लेकिन पहले मंथ के लिए आप जब मेरा रेफरल कोड ANKIT50 यूज करते हैं तो आपको यह subscription 49 रुपीस में उपलब्ध होता है। आप वहां से इसे सुन और देख सुन सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं nathuram Godse के बारे में जो जानकारी उपलब्ध है मार्केट में उसके बारे में जानकारी, परिवार के बारे में। तो ये जो कथन मैं आपको यहां बता रहा हूं ये सब मीडिया से लिए गए हैं। मैं कोई ना तो उस समय का लेखक हूं ना उस समय का पत्रकार हूं। जो जानकारी उपलब्ध है उन्हें संकलित करके बस आप तक साझा कर रहा हूं। इसलिए आप इन लाइनों को खुद से भी पढ़ सकते हैं, कंटेंट एंड में भी शेयर करूंगा और मैं भी सुना रहा हूं तत्कालीन चीजों को ऐड करते हुए। साथियों, नाथूराम विनायक गोडसे का जन्म 19 मई 1910 को हुआ। ये एक मराठी चितपावन ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ। इनके पिता, पिता विनायक वामनराव गोडसे एक डाक कर्मचारी थे। असल मायने में इनके डाक कर्मचारी होने के कारण ही इनकी बहुत सी कहानियों में इनके पिता का जिक्र है।
जिक्र यूं है क्योंकि इनके पद के अनुसार इनके परिवार के भरण पोषण लायक पैसे इनके पिता के पास नहीं हुआ करते थे। उनकी मां लक्ष्मी नाम से थी। इनके जन्म के समय इनका नाम रामचंद्र था। कहते हैं कि nathuram Godse का नाम रामचंद्र से नाथूराम कैसे पड़ा, इसके पीछे की भी कहानी है। कहते हैं कि नाथूराम परिवार का चौथा बेटा था। इससे पहले के तीन बेटे मृत्यु को प्राप्त हो गए थे, 1901 में, 1904 में, 1907 में। तीन लड़के पैदा जरूर हुए लेकिन वो सरवाइव नहीं कर पाए। इस आधार पर इनके परिवार में यह मान्यता बनी कि शायद इनके घर को कोई श्राप है कि बेटे यहां सरवाइव नहीं करेंगे, इसलिए मान्यता मानते हुए इन्हें बेटी की तरह परवरिश करके बड़ा किया गया। बेटी की तरह परवरिश करते हुए जब रामचंद्र को बड़ा किया जा रहा था तो उसकी नाक में नथ डलवा दी गई थी, उसे फ्रॉक पहनाकर, लड़कियों के कपड़े पहनाकर बड़ा किया जा रहा था। तभी लोग रामचंद्र को नाथूराम के नाम से, क्योंकि वो नथ पहनता था इसलिए पुकारा करते थे, वहीं से इसका नाम नाथूराम पड़ा था। ठीक है, जब इनका जन्म, जब, जब ये बड़े होने लगे तो इनके बाद में फिर इनके घर में और संतानें भी पैदा हुई और उन संतानों में जब ये जब बड़े हो लिए तो इनके मतलब और संतानें जब पैदा हुई इनके पिताजी के, तो उनकी बेटी भी और बेटे भी पैदा हुए। ठीक है, नाथूराम की नाक छिदवाई गई। विनायक नाम ने नाथूराम का नाम जो है वो मतलब काफी ज्यादा सुर्खियों में आने लग गया था। ठीक है साहब, संयोग से जब लड़की की तरह इनका पालन पोषण हो रहा था, कुछ ही सालों में उनके एक भाई दत्तात्रेय का जन्म हुआ। इसके बाद एक भाई शांता, फिर दो भाई गोपाल और गोविंद का जन्म हुआ। ये जो नाम है गोपाल, इसे आप ध्यान रखिएगा क्योंकि असल मायने में आज जो भी मार्केट में जानकारी उपलब्ध है वो बहुत हद तक इस गोपाल के द्वारा कही गई जानकारी उपलब्ध है, जो कि जेल से छूटकर आने के बाद जो जानकारी मीडिया में दिया या किताबों में लिखकर दिया वो जानकारी वर्तमान में उपलब्ध है। ठीक है, परिवार मानता था कि नाथूराम ने श्राप से उन्हें मुक्ति दिला दी। गोडसे के बारे में कहा जाता है कि यह बचपन से बड़ा शर्मीला और चुप रहने वाला लड़का था। गोडसे ने सार्वजनिक रूप से बचपन के बारे में कभी जिक्र नहीं किया। हालांकि जो उसके द्वारा जब हत्या कर दी गई, जो चार्जशीट प्रकाशित की गई, यानी चार्जशीट जो पुलिस के द्वारा जज के सामने प्रस्तुत की गई, जो बानवे पेज की चार्जशीट थी, उसके शुरुआती दो पन्ने में ही इसके प्रारंभिक जीवन से संबंधित तथ्य थे। किशोर अवस्था के बारे में ज्यादा बातें थी जो यहां पर चार्जशीट में व्यक्त की, तो वहीं से निकल करके ये जानकारियां आती हैं। जैसा मैंने आपसे कहा कि नाथूराम के जीवन पर उसके परिवार का बहुत असर था। कहते हैं कि डाक विभाग में नौकरी कर रहे गोडसे के पिता का ट्रांसफर बहुत होता था। इस वजह से प्राइमरी की पढ़ाई के बाद गोडसे के पिता मुंबई के किसी ग्रामीण इलाके में ट्रांसफर हुए। उनका मन था कि गोडसे अंग्रेजी पढ़े, इस वजह से उसे मौसी के घर भेज दिया गया।
यहां उसके जीवन में जरूरी बदलाव आए। मौसी के घर में आजादी कम थी, परिवार में जो अटेंशन मिलती थी वो भी उसे अब नहीं मिल रही थी। धीरे धीरे उसने पूजा पाठ भी करना कम कर दिया। कहते हैं कि जिस प्रकार का उसे अटेंशन कम होता जा रहा था, पढ़ाई में मन कम लग रहा था, जिसके चलते वो हाई स्कूल की परीक्षा पास नहीं कर सका, जिसके चलते 1928 में वह अंत तक दसवीं की शिक्षा को कुछ माह पहले ही अपने मौसी का घर छोड़कर किराए के कमरे में रहने चला गया। वहां उसका पढ़ाई में मन कम लगता था। दोस्तों के साथ समय बिताने के अलावा वो तैराकी करता था। गोडसे के बारे में कहा जाता है कि वो बिना रुके दो मील यानी करीब 3218 मीटर तक तैर सकता था। हाई स्कूल की पढ़ाई में वो इंग्लिश के पेपर में फेल हो गया। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा, सर जानकारी महात्मा गांधी जी के बारे में दी जानी चाहिए, आप गोडसे के बारे में क्यों जानकारी दे रहे हो? अगेन मैं आपको बता दूं, जो, जो पटकथा आपके सामने बताई जा रही है, इससे आपके मन में कैरेक्टर बिल्डिंग समझ में आती है कि यह व्यक्ति ऐसा क्यों था। जब भी आप किसी केस में होते हैं, फिलहाल के लिए आपको यह तो पता है कि nathuram Godse ने महात्मा गांधी को गोली मारी थी, लेकिन असल में यह व्यक्ति था कौन, इसका इतिहास क्या था, किस घटना ने इसे ऐसा करने के लिए प्रेरित किया, वो कौन सी घटना थी जिसके चलते nathuram Godse इतना ट्रिगर हो गया कि उसने महात्मा गांधी के मतलब के ऊपर तीन गोलियां दाग दी। इसके पीछे का बड़ा कारण जो गोडसे कहता है वो ये है, जो मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं ताकि आपको उसकी पूरी विचारधारा समझ में आए, और वो ये है कि ये कहता है कि महात्मा गांधी जी ने 55 करोड़ रुपए पाकिस्तान को दिलाने के लिए अनशन किया था। सेशन के अंत तक रहिएगा, उस, उस तर्क पर या उस तथ्य पर भी हम आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। लेकिन nathuram Godse का जो ट्रिगर पॉइंट था वो ये था कि पाकिस्तान को यह मानता है कि भारत के विभाजन के लिए महात्मा गांधी जिम्मेदार थे, और वहीं दूसरी ओर मुस्लिमों के हितैषी थे महात्मा गांधी, जिन्होंने पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए दिलाने के लिए आमरण अनशन किया था। इस तथ्य की अंत तक हम फैक्ट चेक भी करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए आप उस व्यक्ति को, उस व्यक्ति के कैरेक्टर इन मेकिंग को सुन रहे हैं, कैसे उसके दिमाग में ऐसा मतलब जहर आया कि वो इस इस हत्या तक की घटना तक पहुंचा। सोचिए, महात्मा गांधी की हत्या करने से पहले कुछ दिन पहले, लगभग 10 दिन पहले भी एक बार प्रयास किया गया था, हालांकि वो फेल मार गया था, फिर भी ये वापस मारने आया। आप सोचिए, तो इसलिए इस घटना में किरदार का परिचय बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अब इधर देखिए साहब, तो अब होता क्या है कि गोडसे ने बाद में, मतलब ये सब इसकी बातें आपको आपको बता रहे थे, परीक्षा में वो इंग्लिश में फेल हो गया, डिग्री नहीं हासिल कर सका। गोडसे ने बाद में अपने कई बयानों में बताया कि उसे स्कूल से नफरत हो गई थी, इसी वजह से वो घर वापस आ गया था। 1929 में गोडसे के पिता का प्रमोशन हुआ और आखिरी पोस्टिंग रत्नागिरी में मिली। अब ये वाला जो ईयर है, हर ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इंतजार में हैं कि 1948 के बारे में सीधा बताओ, नहीं, इस कहानी में आपको ईयर दर ईयर सारी जानकारी दी जाएंगी ताकि आपको वो तथ्य मिल सके जिसकी वजह से nathuram Godse हत्यारा बना।
1929 में जब इनके पिता, मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि पिताजी का इनके जीवन पर बहुत बड़ा मतलब इंपैक्ट है। हर कहानी में पिताजी का रोल बड़ा है कि पिताजी का ट्रांसफर हुआ तो ऐसा हो गया, पिताजी गांव चले गए तो मौसी के घर चला गया, पिताजी का ट्रांसफर रत्नागिरी हो गया तो ये रत्नागिरी आ गया। रत्नागिरी जब ये 1929 में पहुंचता है, उस दौरान महात्मा गांधी कहां थे? क्योंकि महात्मा गांधी तो 1915 में भारत आ चुके थे। असल में गांधी का उस समय जनसंपर्क कार्यक्रम चल रहा था। गांधी उस समय संयुक्त प्रांत, जो कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड वाला एरिया है, उसके अंदर लंबे दौरे कर रहे थे। गांवों में, शहरों में गांधी रुककर महिलाओं से, छात्रों से और आम जनता से खादी पहनने के लिए और स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के लिए आह्वान कर रहे थे। इसी यात्रा में माहौल बदल दिया। रत्नागिरी समेत देश के बाकी हिस्सों में भी congress के नेता सक्रिय हो गए। जगह-जगह सभाएं आयोजित होने लगी। देश में स्वाधीनता के लिए नए सिरे से चौराहों पर बहस होने लगी। गोडसे के लिए यह अलग तरह का अनुभव था जैसा उसने पहले कभी अनुभव नहीं किया था। रत्नागिरी में भी congress के नेता सक्रिय हुए तो गोडसे उनके साथ आ गया, उनसे विरोध सभाओं के हिस्सा, हिस्सा लिया। यानी शासन के विरोध में जो सभाएं हो रही थी, Gandhi ji की प्रेरणा से उनमें अब गोडसे भी शामिल हो रहा था। गोडसे ने अपने बयान में कहा है कि जब छात्रों को स्कूल और कॉलेज का बहिष्कार करने का आह्वान किया जाने लगा तो मैंने भी, यानी गोडसे ने भी, हाई स्कूल की परीक्षा में दोबारा ना बैठने का फैसला ले लिया। यानी ये वो व्यक्ति था जो 1929 तक महात्मा गाँधी जी की बातों से काफी ज्यादा प्रभावित था। अब क्या होता है, थोड़ा आगे सुनते हैं। यहां रत्नागिरी का महत्व काफी ज्यादा है। यह तत्कालीन रूप से 1929 की तस्वीर है जिसमें महात्मा गांधी कुमाऊं की यात्रा पर हैं और कौसानी में गांधी के साथ स्थानीय congress नेता आपको इस तस्वीर में दिखाई पड़ रहे हैं। फिर क्या होता है, गोडसे धीरे-धीरे राजनीति में सक्रिय होने लगा और फिर भाषण देने में अपना हाथ आजमाने लगा। अपने इलाके में congress द्वारा आयोजित विरोध, विरोध सभाएं जो कि शासन के विरोध में थी, उनके अंदर वो नियमित वक्ता बन गया। Gandhi ji की हत्या के बाद ट्रायल के दौरान अपने बयान में गोडसे ने 2-3 बार पुलिस द्वारा हिरासत में लिए जाने का भी जिक्र किया कि मैं पहली बार पुलिस की गिरफ्तारी में नहीं हूं, इससे पहले भी मैं पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जा चुका हूं जब अंग्रेजी शासन हुआ करता था। अब कहानी में ट्विस्ट आता है। ट्विस्ट यह है कि 1930 में गोडसे की मुलायक, मुलाकात विनायक दामोदर savarkar से होती है। विनायक दामोदर savarkar, जिसकी वजह से आपने बहुत सारे एपिसोड congress और बीजेपी में होते हुए देखे हैं। राहुल गांधी जी ने जब महाराष्ट्र की यात्रा पर थे तब भी सावर-, दावत-, दामोदर savarkar के बारे में जिक्र किया है। अब यहां भी कहानी में जो ट्विस्ट आता है, इसके बाद की कहानी जो है, उस कहानी के लिए मैं आपसे पहले एक निवेदन करना चाहूंगा। इस कहानी में तरह-तरह के, यानी जितने मुंह उतने तरीके की बातें हैं। अर्थात जहां एक और savarkar से प्रेरित होकर गोडसे ने हत्या की, एक विचार इस दिशा में लेकर जाता है, वहीं दूसरा विचार कि गोडसे और savarkar दोनों एक साथ समय कुछ समय के लिए तो थे, लेकिन बाद में गोडसे अलग रास्ते पर निकल गए, गोडसे ने savarkar का साथ छोड़ दिया, इस तरह की बातें भी आती हैं। इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि चूंकि ना तो अब इस धरती पर गोडसे हैं, ना savarkar हैं, ना महात्मा गांधी हैं, तो उस समय के लोग अपनी समझ से जो भी बातें लिखते हैं, आप भी अपनी समझ से आज उनको सुन लीजिए। अपने द्वारा अपने दिमाग में कोई भी तर्क वितर्क करने से बेहतर है जो लिखित जानकारी मैं आपको सुना रहा हूं फिलहाल उसे सुने और उनके सोर्स पे जाकर उन्हें और कंफर्म कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कहानी कुछ इस प्रकार से ट्विस्ट आती है कि विनायक दामोदर savarkar अंडमान की सेल्यूलर जेल में अपनी सजा पूरी करके रत्नागिरी आ जाते हैं। जब सेल्यूलर जेल से रिहा होकर आप आते हैं, आपको याद होगा congress के द्वारा असल में कई बार यह कहा जाता है कि savarkar ने अपनी रिहाई के लिए अंग्रेजों से मतलब क्षमा याचना की थी। हालांकि इस बात का कोई साफ ब्यौरा नहीं है कि savarkar और nathuram Godse आपस में क्यों मिले और दोनों ने दोनों के बीच में आपसी मुलाकात किसने कराई। हालांकि एक किताब में नाथूराम के भाई गोपाल गोडसे, मैंने आपसे फिर कहा ना कि नाथूराम के भाई गोपाल, जिसके बारे में मैंने पहले ही जानकारी दे दी थी आपको, उसके बारे में मैंने आपसे कहा कि गोडसे के भाई का जो गोपाल गोडसे हैं, उनके अनुसार संयोग से savarkar जब रत्नागिरी आए थे वहीं पर रुके थे जहां हम रहते थे। बाद में वो उसी गली के दूसरे छोर पर दूसरे घर में शिफ्ट हो गए थे। यानी कि एक संयोग था कि नाथूराम और savarkar एक दूसरे के संबंध में आए थे, संपर्क में आए थे। गोपाल गोडसे, जो कि nathuram Godse के भाई हैं, जो छोटे भाई हैं, उन्होंने लिखा है कि savarkar के रत्नागिरी आते ही दोनों में काफी करीबी संबंध हो गया था। यह गोडसे के भाई के द्वारा लिखा गया कथन है। गोडसे ने जब savarkar के संपर्क में आया तब उसकी उम्र मात्र 19 साल थी। इधर लंबी कदकाठी वाले savarkar विदेश से पढ़े थे और सेल्यूलर जेल के एक दशक तक कैद रहने के बाद लौटे थे। गोडसे को savarkar की बातें और व्यक्तित्व ने प्रभावित किया। अगले पांच सालों तक दोनों की कोई मुलाकात नहीं हुई, लेकिन गोडसे फिर भी savarkar के विचारों से प्रभावित होता रहा। यही कारण है कि जब गांधी की हत्या का प्रश्न आता है तो हत्या में savarkar के खिलाफ भी केस चलाया जाता है। हालांकि savarkar को बाद में रिहा कर दिया जाता है, लेकिन दामोदर savarkar का भी नाम हत्या में जुड़ता है। इसलिए आप savarkar तथ्य पर ज्यादा फोकस करें। यहां पर आपके दिखाई जाती कुछ तस्वीरें हैं जिनमें savarkar अपने द्वारा रत्नागिरी में रहकर अपने आवास पर अपने शिष्यों के साथ बातचीत करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। यह दौर 1925 से 1930 के बीच था। आपके सामने एक तस्वीर भी है जो काफी ज्यादा चर्चित तस्वीर है। इस तस्वीर में जो लोग आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें savarkar के साथ नाना आप्टे, nathuram Godse, विष्णुपंत करकरे, बड़गे, मदनलाल पहवा, शंकर किस्टिया, ये सारे लोग हैं। इनमें से पहवा वो व्यक्ति है जो गांधी को मारने के लिए बम फेंकने गया था, लेकिन लोगों के द्वारा देखने पर पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था। नाना आप्टे वो व्यक्ति है जिसे nathuram Godse के साथ फांसी मिली थी। यहां पर विष्णुपंत करकरे, बड़गे, मदनलाल पहवा आदि आपको इस तस्वीर में दिखाई पड़ रहे हैं। आप बीच में savarkar बैठे हुए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साहब। रत्नागिरी में savarkar लगातार अपने hindutva के सिद्धांतों के साथ लोगों से मिलते रहे।
गोडसे को जब ये सब यहां पर मिल रहे थे तो यहां पर यह सब कुछ बहुत प्रभावित करता था। देखिए, एक पुस्तक थी, अगर आपको याद हो तो असल में savarkar जी के द्वारा एक किताब लिखी गई थी अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर, जिसको अंग्रेजों के द्वारा इंडिया में बैन करा दिया गया था। यह पुस्तक विनायक दामोदर savarkar की पुस्तक थी और इस पुस्तक को गोडसे पढ़ता भी था और अपने परिवारजनों को सुनाता भी था। कहते हैं कि वो अपने इस बात से बहुत प्रभावित था। savarkar ने जब जाना कि मैंने हाई स्कूल की परीक्षा छोड़ दी है, तो गोडसे कहता है कि savarkar बहुत नाराज हुए, मुझे फैसला बदलने के लिए, मनाने के लिए कोशिश की कि तुम्हें पढ़ाई नहीं छोड़नी चाहिए, पढ़ाई कितनी महत्वपूर्ण है यह बताया। और savarkar ने गोडसे को किताबें और आजादी की लड़ाई से संबंधित साहित्य दिया, पढ़ने की आदत डलवाई। धीरेन्द्र कुमार झा की एक किताब है जिसका नाम है Gandhi's assassin the making of nathuram Godse. इसमें वे लिखते हैं कि गोडसे savarkar से लेख पढ़ता था, अपने नोट्स बनाता था। गोपाल गोडसे, अब गोपाल गोडसे nathuram Godse के भाई जो हैं, उन्होंने अपने संस्मरण में यानी कि उस समय की यादगार में लिखा है कि एक बार जब वे घर पर savarkar की लिखी अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर लेकर आया, जिसे वह रात के वक्त मां पिता और मुझे पढ़ाकर सुनाता था। यानी उन्नीस सौ उनतीस तक जहां गोडसे के प्रभावों में, विचारों में महात्मा गांधी का प्रभाव था, वहीं सेल्युलर जेल से निकलकर आए विनायक दामोदर savarkar, जिनकी जेल में जो घट, जो दुर्, जो दुर्दशा थी वो आज आप सबके सामने है। किस तरह से सेल्युलर जेल में जिन्हें प्रताड़ित करके रखा गया था, जब वो बाहर आते हैं तो उनके विचारों से ये जो आपका nathuram Godse है ये बहुत प्रभावित होता है और प्रभावित होता है। अब इस तरफ गांधी क्या कर रहे हैं, इधर 1930 में गांधी दांडी मार्च का नमन का नमक कानून तोड़ रहे हैं, देश भर में आंदोलन शुरू हो चुके हैं। इधर गोडसे savarkar से काफी प्रभावित हो चुके हैं, congress से पूरी तरह दूरी बना ली थी। रत्नागिरी में यह लगभग दो साल तक चला। इधर परिवार की स्थिति खराब होने लगी। 1933 में गोडसे के पिता और परिवार के एकमात्र कमाऊ इंसान विनायक राव रिटायर हो गए। मैंने अगेन आपसे कहा कि इनकी कहानी में इनके पिता का बड़ा योगदान है। पिता के ट्रांसफर रत्नागिरी होने पर savarkar से मुलाकात होती है। अब दूसरी तरफ पिता रिटायर हो चुके हैं तो परिवार की तनख्वाह चलाना, मतलब खर्चा चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और यहीं से जो चीज निकल कर आती है, जो बहुत ज्यादा चर्चा का पार्ट है, और वो ये है कि पेंशन से घर चलाना जब मुश्किल होने लगा तो परिवार को लेकर ये रत्नागिरी से 175 किलोमीटर दूर सांगली चले जाते हैं। तथ्य को ध्यान से सुनिएगा साहब, 175 किलोमीटर दूर सांगली चले जाते हैं। अब सांगली का तथ्य सुन लीजिए। 1932 में सांगली में ही ये rss में ज्वाइन होते हैं। ये जानकारी विकिपीडिया पर उपलब्ध है। अगेन हम इस बात की पुष्टि नहीं करते इन्होंने कब ज्वाइन किया कब नहीं। जो नेट पर उपलब्ध जानकारी है, यहां सांगली में ही ये rss ज्वाइन करते हैं nathuram Godse. विवाद भी यहीं से शुरू होता है आज की सरकार और विपक्ष में कि nathuram Godse rss का संघी था। अब यहां पर मैं थोड़ा rss का इतिहास आपको बता दूं। rss की स्थापना 1925 में महाराष्ट्र के नागपुर में ही हुई थी। हिंदू नेशनलिज्म और hindutva के लिए हुई थी। इसके फाउंडर केशव बलिराम हेडगेवार थे और यहां पर आप इनके बारे में जानकारी लेते हैं। यानी 1925 में rss स्थापित हो चुका था। 1932 के अंदर nathuram Godse rss ज्वाइन करता है। आगे बढ़ते हैं। अब साहब परिवार में पिताजी रिटायर हो चुके हैं, ये सांगली आ चुका है। अब जब सांगली आ चुका है तो खर्चा कैसे चलाए? चूंकि भाई बहन स्कूल जा रहे थे, ऐसे में जब गोडसे के लिए नौकरी करना जरूरी था, उसके लिए फल बेचना शुरू किया, लेकिन सफल नहीं हो सका। इसके बाद इसकी बड़ी बहन मथुरा के पास इटारसी चला गया, वहां कई नौकरियों में हाथ आजमाया। 1934 में पिता की बीमारी के कारण उसे वापस सांगली आना पड़ा। यहां आकर उसने सिलाई का काम सीखा और चरितार्थ उद्योग नाम से एक दुकान खोली, यानी सिलाई करना शुरू किया। अब देखिए सिलाई के साथ भी स्टोरी जुड़ती है। आपने rss के अगर कार्यकर्ताओं को देखा होगा तो वे एक निश्चित परिधान में एक गणवेश में होते हैं। उस गणवेश की सिलाई का काम nathuram Godse करने लगा। इस समय तक सांगली में rss काफी प्रभावी हो चुका था। अपने यहां उसने अपनी राजनीतिक गतिविधि जारी रखी। यहां उसे संघ के नेता काशीनाथ भास्कर लिमये मिले। गोडसे यहां संघ के कार्यक्रमों में सक्रिय रूप से भागीदारी लेने लगा। rss की गतिविधियां ज्यादा समय देने के चलते उसका सिलाई का काम प्रभावित होने लगा। गोडसे के अनुसार एक दिन पिताजी ने सार्वजनिक जीवन से दूर रहकर पैसे कमाने पर ध्यान देने को कहा। इसके बाद मैंने पूना जाने का फैसला किया। यहां 1936 के आसपास उसने स्थानीय rss कार्यकर्ता और कारोबारी विष्णु पंत के साथ सिलाई का काम फिर से शुरू किया और जल्द ही संघ के गणवेश यानी कि जो संघ की वर्दी है उसकी सिलाई का काम उसे मिलना शुरू हो गया। इस दौरान 5 साल बीत चुके थे, मगर savarkar के विचार अभी भी उसे प्रभावित करते थे। हालांकि वो इस बिजनेस पर ज्यादा ध्यान नहीं दे, ज्यादा ध्यान देता रहा, प्रति महीने 70 रुपए अपने घर को भी भेजता रहा, लेकिन पैसे अभी भी कम पड़ रहे थे। इसी बीच सितंबर 1937 में savarkar हिंदू महासभा का अध्यक्ष बनते हैं। अब ये जो खबर है ना, ये खबर वो है जिसकी वजह से rss और हिंदू महासभा एक दूसरे से विचारों में डाइवर्जन लाते हैं। यानी जहां एक और rss यह स्वीकार करते हुए कहती है कि गोडसे ने rss ज्वाइन किया था, लेकिन वो बाद में हिंदू महासभा में चला गया था।
हालांकि तथ्य यह भी होता है कि जो लोग हिंदू महासभा के सदस्य थे वो rss के भी सदस्य हुआ करते थे, यानी दोनों के कंबाइंड मेंबर भी बहुत से लोग हुआ करते थे। 1937 में savarkar जब हिंदू सभा के अध्यक्ष बने तब गोडसे की सिलाई की दुकान गणवेश आदि के लिए एक चर्चित दुकान हो चुकी थी। अब देखो, savarkar हिंदू महासभा के अध्यक्ष बन चुके हैं, स्वाभाविक रूप से nathuram Godse प्रभावित है इस बात से कि भाई savarkar आ चुके हैं तो उनके साथ साथ हिंदू महासभा ज्वाइन की जाए। अब गोडसे ने वहां rss के लोगों के बीच संबंध बनाए, लेकिन उसका रुझान अब हिंदू महासभा की तरफ हो चुका था। चूंकि सबका बिजनेस पार्टनर संघ था तो काम चलता रहा, लेकिन उसे राजनीतिक भविष्य की चिंता थी। गोडसे ने संघ छोड़कर हिंदू महासभा में जाने की निर्णय लिया। इस बात को लेकर विद्वानों में काफी ज्यादा कंफ्लिक्ट है। बहुत सारे लोग मानते हैं कि गोडसे ने कभी rss छोड़ा ही नहीं था, बहुत से लोग मानते हैं कि नहीं, वो हिंदू महासभा चला गया था। एक अमेरिकी रिसर्चर है जे ए करेन, उनके अनुसार गोडसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में 1930 में शामिल हुआ। जल्द ही उसे एक वक्ता और संगठनकर्ता के रूप में ख्याति प्राप्त हुई। 1934 में उसने संघ छोड़ दिया, ऐसा एक अमेरिकी रिसर्चर के द्वारा दावा किया जाता है, क्योंकि हेडगेवार संघ को कथित तौर पर एक राजनीतिक संगठन नहीं बनाना चाहते थे। आज भी rss कोई भी राजनीतिक संगठन नहीं है, इसका उद्देश्य राष्ट्र निर्माण है और यह किसी भी प्रकार से राजनीतिक गतिविधि में इन्वॉल्व डायरेक्टली नहीं होता है। हालांकि यह माना जाता है कि rss चुनाव में बीजेपी से सीट मांगकर अपने उम्मीदवार उतारता है, लेकिन इनडायरेक्टली अगर एक बार में पूछा जाए कि rss की छवि क्या है तो आंसर निकल के आता है कि rss चुनाव में नहीं उतरता है, पार्टी नहीं है, जैसे बीजेपी, congress, सपा, बसपा पार्टी है, ऐसे rss पार्टी नहीं है। तो हेडगेवार जो कि इसके संस्थापक थे वो इस बात से दूर रहना चाहते थे कि यह कोई राजनीतिक दल है। इसी के चलते अब आगे बढ़ते हैं। गोडसे पर अपनी किताब गांधीज असैसिन में धीरेन्द्र झा दावा करते हैं कि यह सच नहीं है। झा ने किताब में लिखा कि गोडसे एक प्रमुख स्वयंसेवक था rss का। बीबीसी से बातचीत में झा ने कहा कि उसे संगठन से बाहर किए जाने का कोई सबूत नहीं था। किताब के अनुसार देखिए, दो अलग-अलग लोगों की बातें हो गई, एक तरफ अमेरिकी रिसर्चर की बात हो गई, दूसरी तरफ अब यहां पर बातचीत चल रही है झा के बारे में और कहा जाता है कि उसने संगठन से बाहर जाने का कोई सबूत नहीं था। हिंदू महासभा का हिस्सा बनने के बाद rss से नाता तोड़ने का कोई जिक्र नहीं है। हालांकि अदालत के सामने बयान में गोडसे ने कहा कि उसने rss छोड़ने के बाद हिंदू महासभा ज्वाइन की, मगर यह बताया नहीं कि यह सब उसने कब किया। अर्थात गोडसे की जो खुद की टेस्टिमनी है उसमें भी उसने rss छोड़ना स्वीकार किया है, हालांकि यहां पर कहीं पर भी उसने मेंशन नहीं किया कि rss कब छोड़ा। यह जो झा की किताब है इसमें जो मतलब जो बात की गई है उसने कर्णन के इस दावे को सबूत पेश नहीं किया। वे लिखते हैं कि ट्रायल शुरू होने से पहले पुलिस को दिए बयान में गोडसे ने माना था कि वे दोनों संगठनों के साथ काम कर रहा था। यह तो पहले से प्रूवन था, वो काम करता था।
बीच में छोड़ करके उसने हिंदू महासभा ज्वाइन की थी। झा ने आर्काइव्स खंगालने के बाद किताब में यह दावा किया कि उसने मुताबिक हिंदू महासभा और rss के कई सदस्य दोनों संगठनों का हिस्सा थे। यह है गांधीज असेसिन, जो किताब है धीरेन्द्र के झा की। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। अब गोडसे और संघ के रिश्तों का सच क्या है? देखिए, इस बात पर जब बहुत बहस छिड़ती है तो नाथूराम के भाई के पास आकर बॉल टिकती है, गोपाल गोडसे के पास। अब गोपाल गोडसे जो कि उसके साथ जेल गया था, तो फिर वो क्या बोलते हैं? तो उसका बयान है कि nathuram Godse ने कभी rss नहीं छोड़ा। गोपाल की मौत 2005 में हुई। इनका एक अलग इंटरव्यू में गोडसे के पड़पोते ने 2015 में एक पत्रकार को बताया कि 1932 में गोडसे rss में शामिल हो। देखिए अलग-अलग डेट है, कहीं 1930 है, जो झा कहता है वो 30 को कहता है, ये पोता जो है वो 1932 कहता है। और यहां पर पोता क्या कहता है, ना तो उसे निकाला गया ना ही उसने कभी संगठन छोड़ा। अगेन यहां पर जो गोडसे का परिवार है वो ये कहता है कि नाथूराम ने कभी भी rss नहीं छोड़ा था। 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी पर चढ़ाए जाने से पहले गोडसे ने rss की प्रार्थना की शुरुआती चार पंक्तियां भी दोहराई थी। यानी ये सारे तथ्य उस दिशा में जाते हैं जो ये प्रूव करते हैं कि गोडसे rss से अंत तक प्रभावित था। इससे यह दोबारा बात पता चलती है कि वह संगठन का सक्रिय सदस्य था। हालांकि इस बात को जो मैंने अभी हाल आपसे कहा, इसको लेकर बहुत ज्यादा मतभेद है। बहुत सारी जगह rss ये कहती है कि नहीं, वो हिंदू महासभा का सदस्य था। चलिए, आपने यहां पर इसका कैरेक्टर बनते हुए देख लिया। अब गोडसे को बीच में भी एक बार जेल हुई थी, इसका जिक्र भी होता है। कहते हैं कि हिंदू महासभा और गोडसे का जिक्र 1938 में आता है। हिंदू महासभा ने हैदराबाद के निजाम के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। महासभा का कहना था कि निजाम को दी जा रही रियायतें हिंदुओं की स्वतंत्रता और संस्कृति के खिलाफ है। यह आंदोलन उन्नीस सौ उनतालीस तक चला और गोडसे ने अपने सक्रिय भूमिका निभाई। इस आंदोलन के लिए गोडसे को एक साल की जेल हुई। गोडसे जब जेल से लौटकर आया तो घर के हालात और नाजुक हो गए। उसने सार्वजनिक जीवन से छुट्टी ली, सिलाई का काम जारी कर दिया और अब 150 रुपए वो घर भेजने लगा। मैंने आपसे कहा ना, शुरुआत से परिवार इनका साथ नहीं छोड़ा। इस बीच दत्तात्रेय भी पूना आ गया, वो भी कपड़े प्रेस करने का काम करने लगा। साल भर में चीजें पटरी पर आने लगी। भाई के आ जाने के बाद गोडसे फिर से राजनीतिक जीवन में सक्रिय हो गया। यानी गोडसे के पारिवारिक स्थिति बहुत सी चीजें निर्धारित कर रही थी। अब गोडसे ने अपना एक नया संगठन बनाया। यह समय था जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर की आहट सुनाई दे रही थी। rss पर कई प्रकार की पाबंदी लग चुकी थी, जैसे उस वक्त सेना के अलावा ड्रिलिंग, क्योंकि rss ड्रिल की एक्टिविटी आज भी करता है, तो ड्रिल की एक्टिविटी कोई और नहीं कर सकता था, इस वजह से rss पर पाबंदी थी।
तो ऐसी स्थिति में किसी और व्यक्ति के इसमें शामिल होने की भी पाबंदी थी। ऐसे में संघ की परेड आदि पर रोक लग गई। फिर nathuram Godse ने एक नया संगठन बनाने का विचार किया। संगठन बना हिंदू राष्ट्र दल के नाम से। 1942 तक यह अस्तित्व में आया। इस संगठन को हिंदू महासभा और rss दोनों का समर्थन प्राप्त था, क्योंकि rss पर बैन था, क्योंकि डर था अंग्रेजों को कि कहीं ऐसा ना हो कि देश के अंदर स्वतंत्रता संग्राम शुरू कर दें। ऐसी स्थिति में इस पर बैन लगा दिया गया तो हिंदू राष्ट्र संघ का निर्माण होता है। इस संगठन में उसकी मुलाकात नारायण दत्तात्रेय आप्टे से होती। अब यह व्यक्ति भी याद रखिएगा भाई, यह व्यक्ति भी अंत तक फांसी तक जाएगा, इसलिए याद रखिएगा। 1943 आते आते हिंदू राष्ट्र दल पूना में एक प्रभावी संगठन बन गया था। गोडसे का कद हिंदू महासभा में भी बढ़ गया, rss के लोगों के बीच भी उसकी जगह मजबूत हो गई, क्योंकि वो व्यक्ति अब क्या कर रहा था, वो व्यक्ति हिंदू राष्ट्र दल का निर्माण कर चुका था। इज्जत बढ़ गई क्योंकि उसकी अपनी एक पार्टी हो चुकी थी। अपनी बातों को लिखने के लिए उसने पत्र लिखना शुरू किया, अखबार लिखना शुरू किया। 1944 में उसने अखबारों के लिए लिखना शुरू किया और अपना अखबार निकाला, मराठी अखबार अग्रणी को शुरू किया। और इस दौरान संगठन में उसका ध्यान हटता चला गया। एक समय अपने संगठन से लोगों से उसने कह दिया कि अखबार की व्यस्तता के चलते वो संगठन के प्रति समय नहीं दे पाएगा और अपने विचारों को वो अखबार के माध्यम से लोगों तक भेजने लगा। हालांकि इसके अखबार का जो कंटेंट था वो काफी भड़काऊ बयानों और कंटेंट से भरा था। ऐसी स्थिति में इसके अखबार पर प्रतिबंध लगा दिया गया। प्रतिबंध खत्म कराने के लिए 1947 के शुरुआती महीनों में बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गृह मंत्री मोरारजी देसाई, जिनकी सरकार बाद में स्वतंत्र भारत में पीएम के रूप में जो बने, मोरारजी देसाई उस समय गृह मंत्री थे, उनसे जाकर यह मिलता है और अपने अखबार पर लगे प्रतिबंध हटाने की बात करता है। मोरारजी देसाई कहते हैं a story of my life में कि उन्होंने कहा कि इस अखबार में चूंकि बहुत ज्यादा भड़काऊ बयानबाजी होती थी, जब बैन लगा तो वो यहां पर बैन हटवाने के लिए मेरे पास मांग करने आया, लेकिन मैंने उसके ऊपर और फाइन लगाए और जुर्माना भी लगाया। यह मोरारजी देसाई बोलते हैं। जुर्माना लगाए जाने के बाद भी गोडसे की गतिविधियों पर कोई असर नहीं पड़ा। उसने चुपचाप एक नया अखबार निकाला जिसका नाम था हिंदू राष्ट्र। पहले उसने हिंदू राष्ट्र के नाम से एक अखबार भी निकाला था, हिंदू राष्ट्र दल बनाया था। अब वो हिंदू राष्ट्र के नाम से एक अखबार निकालता है। संपादक और प्रबंधक गोडसे और उसका दोस्त दत्तात्रेय बना रहता है। इस बीच देश आजाद हो जाता है। देश में इस समय जो हिंसा चल रही थी, हिंसा किस बात की? पार्टीशन के नाम पर। देखिए यहां पर हमने अभी तक गोडसे के निजी जीवन पर आपको जानकारी दी है, लेकिन पैरेलली देश में हो क्या रहा है देखिए। पैरेलली देश में जब सेकंड वर्ल्ड वॉर ब्रिटिशर्स जीत जाते हैं, उस समय देश के अंदर आजादी की मांग उठने लगती है। मोहम्मद अली जिन्ना अलग देश की मांग करता है, पाकिस्तान की मांग करता है और पाकिस्तान की मांग में मुसलमानों के लिए एक स्वतंत्र देश की मांग करता है।
ऐसी स्थिति में अब चूंकि देश अलग मांग की जा रही है, आजादी उन 15 अगस्त 1947 को आ गई है, लेकिन उससे पहले देश में भयंकर रूप से, क्योंकि एक समय ऐसा आया था जब लग रहा था पार्टीशन नहीं होगा, लेकिन उस समय देश में जबरदस्त रूप से सांप्रदायिक दंगे भड़क जाते हैं। उन सांप्रदायिक दंगों से यह बहुत ज्यादा उद्वेलित हो जाता है और उद्वेलित होकर के यह आजादी के जश्न में भी शामिल नहीं होने जाता। इसका मन कुंठा से भर चुका था, क्योंकि एक और बंगाल में पूर्वी बंगाल बांग्लादेश वाला जो हिस्सा है वहां पर धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे को काट रहे थे। वहीं पंजाब वाले क्षेत्र में पंजाब पाकिस्तान और भारत के बीच में लोग एक दूसरे को काट पीट रहे थे। ऐसी स्थिति में यह व्यक्ति वहां पर भी साझा होने नहीं गया। यह इसके अखबार की कुछ कटिंग्स है जिन्हें आप देख सकते हैं। ठीक है, अपनी किताब Gandhi's assassin the making of Nathuram Godse में धीरेन्द्र झा लिखते हैं कि साल 1947 के आखिर तक उसको पत्रकारिता थकाने लगी, अखबार में उसकी दिलचस्पी कम हो गई। सितंबर के दिसंबर के अंत तक गोडसे भविष्य के कामों पर बैठकर चर्चा करने लगा और फिर गांधी की हत्या करने की ठानी। गांधी की हत्या करने की क्यों ठानी, अब यहां से चीजें आती हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को गोडसे के बारे में जो जानकारी आज पहली बार पता चली है, अगर आपको यह जानकारी पहली बार पता चली है तो हमारी टीम एफर्ट्स को ही अगर आपको लगता है कि अच्छे हैं, प्रयास किया जा रहा है आप तक जानकारी पहुंचाने का, तो आप इस बात पर भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका रेड कलर में एक बटन दिया हुआ है जिसका कोई चार्ज नहीं लगता है। समय आपके पास है, आप लगे उचित तब कर लीजिएगा। अब समय आता है प्लानिंग करने का। 2 जनवरी 1948 को गांधी की हत्या की प्लानिंग पहली बार गोडसे और आप्टे अहमदनगर के अंदर डेक्कन गेस्ट हाउस में मिलकर करते हैं। यह गेस्ट हाउस हिंदू महासभा का ही एक सदस्य था जिसका नाम विष्णु रामकृष्ण करकरे था। करकरे ने दोनों को यहीं पर मदन लाल पहवा से मिलवाया था। यह पहवा मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था, तस्वीर में था। यह पहवा वही व्यक्ति है, अभी बताएंगे, जिसने प्लान Gandhi ji को मारने का इससे पहले किया था। 9 जनवरी 1948 को हिंदू राष्ट्र अखबार के दफ्तर में, जो अखबार इसने प्रकाशित किया, उस दफ्तर में गोडसे, दत्तात्रेय आप्टे, विष्णु करकरे और मदन लाल पहवा फिर से मिलते हैं। यही सप्ताह भर बाद दिल्ली जाने का प्लान बनता है। तय किया गया कि मदन लाल पहवा गोल गांधी को गोली मारेगा। यहां पर यह निर्णय होता है। इस वक्त हत्या की तारीख 19 जनवरी तय की गई थी, लेकिन दिल्ली पहुंचकर मदन लाल पहवा 18 जनवरी को हाथ खड़े कर दिया और फिर नई योजना बनाई गई। पहवा डर गया कि भाई अपन नहीं मार पाएंगे, वो बैकफुट पर चला गया। प्लान बना कि प्रार्थना सभा से दूर पहवा एक विस्फोट करेगा जिससे लोगों का ध्यान भंग हो जाएगा, गुट के अन्य लोग हथगोला फेंककर भगदड़ मचा देंगे, फिर गांधी पर गोली चलाकर उन्हें मार दिया जाएगा।
यह काम होता भी है। 20 जनवरी 1948 को पहवा ने जैसे ही विस्फोट किया, एक महिला ने उसे देख लिया और वो पकड़ा गया। वहां से ही दत्तात्रेय आपटे, गोडसे और अन्य सहयोगी भाग निकले, क्योंकि अब वो पकड़ में आ चुका है। 23 जनवरी तक भूमिगत रहने के बाद गोडसे ने तय किया कि वो गांधी को खुद ही गोली मारेगा। फिर 27 जनवरी को दत्तात्रेय आपटे nathuram Godse दिल्ली आए। फिर गोडसे रात की ट्रेन से ग्वालियर पहुंचा। यहां अपने विश्वास पात्र दत्तात्रेय सदाशिव परचूरे की मदद से एक पिस्तौल का इंतजाम किया। 29 जनवरी को दिल्ली लौटा। अगले ही दिन शाम 5 बजे बिरला भवन के मैदान में गांधी की प्रार्थना सभा से ठीक पहले उसके सामने गांधी के सीने में तीन गो-, तीन गोलियां दाग दी। अब सवाल बनता है कि गोडसे ने आखिर में गांधी की हत्या क्यों की? 30 जनवरी 1948 को जब दिल्ली के बिरला भवन में रोजाना की तरह प्रार्थना का समय था, शाम के 5 बजे थे, उस दिन गांधी से मिलने सरदार पटेल भी पहुंचे थे। दोनों में बातचीत कुछ लंबी चली। महात्मा को घड़ी का होश नहीं रहा। प्रार्थना सभा पहुंचने में वो थोड़ी देर हुए। अपनी भतीजियों का हाथ थामकर Gandhi ji पांच बजकर पंद्रह मिनट पर प्रार्थना सभा पहुंचे। लोगों में हलचल थी कि बापू आ गए। तभी खाकी बुश बैक, बुशर्ट जैकेट पहने हुए, नीली पैंट पहने एक व्यक्ति आया। उसने बापू के पांव छुए और वहीं पर उनकी भतीजी मनुबेन ने उस आदमी से कहा, बापू पहले ही 10 मिनट लेट हैं, उन्हें क्यों शर्मिंदा करते हो? यह व्यक्ति था nathuram Godse. उसने अपनी पुस्तक लास्ट लिम्सेस, ग्लिम्सेस ऑफ गांधी में मनुबेन ने लिखा है कि गोडसे ने उन्हें एक जोर का धक्का मारा जिससे उनके हाथ में रखा सारा सामान जमीन पर गिर गया। सामान उठाने के लिए जैसे ही मनुबेन झुकी, पीछे से गोलियां चलने की आवाज आई। मुड़कर देखा तो गांधी नीचे पड़े थे। उन्हें अंदर ले जाया गया, लेकिन उस दिन वहां कोई डॉक्टर मौजूद नहीं था। उनका बहुत सा खून बह चुका था। कुछ ही मिनटों में उन्होंने प्राण त्याग दिए। आज का वो दिन 1948 का दिन मैंने आपको याद दिलाया है। लगभग यही समय रहा होगा जब गांधी के प्राण इस धरती से हमेशा के लिए स्वर्गलोक की तरफ गमन कर गए। यही वो पिस्टल है जिस पिस्टल से nathuram Godse ने गांधी को असैसिन किया था। बाहर नाथूराम हाथ उठाकर पुलिस पुलिस चिल्ला रहा था। अलग-अलग सोर्स के मामले अलग-अलग कहानी बताते हैं। जनवरी 31 1948 को न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार हर्बर्ट रेनर नाम के एक व्यक्ति ने नाथूराम को पकड़ा, पिस्तौल छीन ली, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि nathuram Godse वहां से भागा नहीं था, उसने आत्मसमर्पण किया था और पुलिस ने उसे उसी समय गिरफ्तार कर लिया और पिस्टल छीन ली। यह एक तस्वीर है साथियों, जो कि उस समय nathuram Godse के साथ उसके अन्य सहयोगियों को जब जेल में ट्रायल के लिए लाया गया तो ये सब मुस्कुरा रहे थे। और ये सब गांधी की हत्या के बाद nathuram Godse, दत्तात्रेय आपटे, विष्णु करकरे, जिन्हें पता था कि मर्डर केस की सजा फांसी होगी, लेकिन इन सब के चेहरे पर एक मुस्कान थी, ये सब मुस्कुरा रहे थे।
एक दृश्य है उस समय का जिसमें कटघरे में बैठा nathuram Godse यहां पर दिखाई दे रहा है। इनके ऊपर सुनवाई चल रही है और ये सब लोग बैठ करके हंस रहे हैं। कोर्ट हियरिंग कर रहा है। जज ने गोडसे के बयान पर, मतलब जो भी बात चल रही थी बयान पर हालांकि रोक लगाने की कोशिश की थी। ये सब बातें आर्काइव्स में उपलब्ध हैं, हालांकि ये चीजें बाहर नहीं आ पाई। गोडसे का केवल इतना तर्क था, जब Gandhi ji के बेटे ने जाकर गोडसे से पूछा कि आपने मेरे पिता को क्यों मारा, तब उन्होंने कहा कि यदि आपके पास 45 मिनट हो तो मैं आपको बता सकता हूं कि मैंने आपके पिता को क्यों मारा। हालांकि 45 मिनट का गोडसे को समय नहीं दिया गया ताकि वो उनके बेटे को बता पाता कि उसने Gandhi ji को क्यों मारा। हालांकि गोडसे ने मरने से पहले अपनी जो तिरानवे पेज की, 93 पेज की रिपोर्ट सबमिट की कि मैंने गांधी को क्यों मारा, वो आज तक सार्वजनिक नहीं हो पाई। आठ लोगों की आरोपी बनाया गया। nathuram Godse, उसका भाई गोपाल गोडसे, Narayan Apte, विष्णु करकरे, मदन लाल पहवा, शंकर किस्तैया, दत्तात्रेय परचूने, विनायक savarkar. savarkar जिनका नाम हमने शुरुआत में आपको लिया था, उनका नाम यहां पर आ चुका है। इस मामले की सुनवाई लाल किले में बने ट्रायल रूम में शुरू हुई, जिसका फैसला 10 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को आया। जज आत्माचरण ने nathuram Godse और Narayan Apte को फांसी की सजा सुनाई। सबूतों के अभाव में savarkar को बरी किया गया। बाद में दत्तात्रेय परचूने और शंकर किस्तैया को संदेह का लाभ देते हुए बरी किया गया। बाकी तीन दोषियों को उम्र कैद की सजा। दोषियों ने ट्रायल कैद के फैसले के लिए पंजाब हाईकोर्ट में अपील की, यानी यह मामला अब पंजाब हाईकोर्ट पहुंचता है। उस समय पंजाब का हाईकोर्ट शिमला के मिंटो कोर्ट में लगता था। यह भवन 1904 में बना था। गोडसे ने वकील की सेवाएं लेने से इनकार कर दिया ताकि वो अपनी बातें स्वयं रख सके, और अपनी बातें जब स्वयं रखे तो लोगों को उसकी दलीलें पता चल सकें, ताकि लोगों में यह विश्वास हो कि गोडसे को अपने काम का कोई पछतावा नहीं है, वो एक निर्भीक है, वो एक हिंदूवादी है और उसे अपने किए का कोई सजा नहीं है, कोई मलाल नहीं है। आपने गांधी की हत्या क्यों की? जब गिरफ्तारी के बाद में गांधी मर्डर एंड आफ्टर नाम की पुस्तक नाथूराम के भाई गोपाल गोडसे ने लिखी है, तो उसमें बताया जाता है कि जब गांधी के बेटे देवदास उनसे मिलने पहुंचे तो नाथूराम ने उनसे कहा कि, मतलब पहले तो यह माना गया कि कोई वो सिरफिरा प्राणी होगा जिसने गांधी को मारा होगा, लेकिन उसने कहा मैं समझता हूं आप देवदास गांधी हैं, उनसे कहा गया। और फिर आया कि किसी बेटे के मन में अपने पिता की हत्या को लेकर एक सवाल आएगा, इस पर मेरी वजह से आपने अपने पिता को खोया है, आपको और आपके परिवार को जो दुख हुआ है मुझे उसका खेद है, लेकिन Gandhi ji की हत्या के पीछे मेरा कोई व्यक्तिगत कारण नहीं है, यह मेरा राजनीतिक कारण है। मुझे पौन घंटे का वक्त मिले तो मैं आपको बताऊंगा कि मैंने Gandhi ji की हत्या क्यों की। उस दिन तो नाथूराम को कोई वक्त नहीं दिया गया। 93 पेज का एक बयान बना जो आज ही के दिन यानी 8 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन कोर्ट में पढ़ाया था। ये वो तस्वीरें हैं, यहां पर ये बयानबाजी होती है। अदालत में गोडसे ने जिन बातों का जिक्र किया उसमें उसने बताया, जिसमें उसने ये कहा पढ़ने और सोचने के बाद इस यकीन हुआ कि मेरा पहला दायित्व हिंदुओं और hindutva के लिए था। एक देशभक्त और विश्व नागरिक होने के नाते 30 करोड़ हिंदुओं की स्वतंत्रता और हितों की रक्षा अपने पूरे भारत की रक्षा होगी। यहां दुनिया का प्रत्येक पांचवा शख्स रहता है। इस सोच ने मुझे हिंदू संगठन की विचारधारा और कार्यक्रम के नजदीक ला दिया। मेरे विचार से यही विचारधारा हिंदुस्तान को आजादी दिला सकती है और उसे कायम रख सकती है। 32 साल तक विचारों में उत्तेजना भरने वाले गांधी ने जब मुस्लिमों के पक्ष में अंत, अपना अंतिम उपवास रखा तो मैं इस नतीजे पर पहुंच गया कि गांधी के अस्तित्व को तुरंत खत्म करना होगा। ये अंतिम उपवास की कहानी क्या है जो कि ट्रिगर के रूप में काम की थी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में भारतीय समुदायों को हक दिलाने की दिशा में शानदार काम किया था, लेकिन जब वे भारत आए तो उनकी मानसिकता कुछ इस तरह बन गई कि क्या सही है क्या गलत है इसका फैसला लेने के लिए वो खुद को अंतिम जज मानने लगे। अगर देश को उनका नेतृत्व चाहिए तो यह उनकी अपराजेयता को स्वीकार करने जैसा था, और अगर देश उनके नेतृत्व को स्वीकार नहीं करता था तो वे congress से अलग राह पर चलने लगते थे। यह बात nathuram Godse बोलता है। यानी nathuram Godse यह मानता है कि congress से भी भारी हो चुके थे महात्मा गांधी। यदि congress nathuram Godse की मतलब महात्मा गांधी की बात नहीं मानती है तो महात्मा गांधी उससे भी अलग राह बनाकर चलने लगते हैं। आपको याद होगा यह प्रसंग काफी ज्यादा गांधी मतलब देश की आजादी के बाद के मेंशन में किया जाता है कि Gandhi ji ने congress को ही खत्म करने की बात कर दी थी कि जब हमारा मकसद राजनीति, जब हमारा मकसद आजादी पाने का है तो अब हम अस्तित्व रखकर क्या करेंगे, congress को ही खत्म कर दिया जाना चाहिए। हालांकि इस बात से बाकी congress जन सहमत नहीं थे। Gandhi ji ने आजादी के बाद भी अनशन करके देश में हिंसा रखवाने के लिए, हिंसा रुकवाने के लिए उपवास किए थे। उन्हीं में से महात्मा पर एक आरोप लगाया nathuram Godse ने, और उसने कहा कि नाथूराम को गांधी की हत्या करने के लिए जिस घटना ने उकसाया वो एक अनशन था। वो क्या था? अब देखिए इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, आरोप जो इसके ऊपर मतलब Gandhi ji के ऊपर nathuram Godse लगाता है कि गांधी ने पाकिस्तान के निर्माण में मदद की थी। नाथूराम ने कहा कि जब congress के दिग्गज नेता गांधी की सहमति से देश के बंटवारे का फैसला कर रहे थे, उस देश का जिसे हम पूजते रहे हैं, मैं भीषण गुस्से से भर गया। व्यक्तिगत तौर पर किसी के प्रति मेरी कोई दुर्भावना नहीं है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि मैं मौजूदा सरकार का सम्मान नहीं करता क्योंकि उसकी नीतियां मुस्लिमों के पक्ष में थी। लेकिन उसी वक्त मैं यह साफ देख रहा था कि ये नीतियां केवल गांधी की मौजूदगी के चलते थी। गांधी मौजूद थे, गांधी हर बार अनशन करने बैठ जाते थे, इस वजह से यह सब था। एक तस्वीर काफी ज्यादा वायरल होती है और वो ये है कि गांधी मोहम्मद अली जिन्ना को चाहते तो मना लेते, लेकिन गांधी ने मनाया नहीं। Gandhi ji को पाकिस्तान देश के विभाजन के लिए गोडसे जिम्मेदार मानता था। गोडसे को लगता था कि Gandhi ji ने दोनों तरफ अपनी अच्छी छवि बनाने के चक्कर में देश का बंटवारा किया ताकि पाकिस्तान के लोग भी गांधी को इज्जत से पूजें। ऐसी स्थिति में गोडसे यह मानता था कि तत्कालीन सरकार मुस्लिमों का अनुचित रूप से तुष्टीकरण कर रही थी। तुष्टीकरण का मतलब होता है किसी एक पक्ष की गलतियों को नजरअंदाज कर देना कि हाँ भाई तुम्हारा, तुमको बुरा लग सकता है, तुम्हारी वजह से दिक्कत हो सकती है, तो उनका तुष्टिकरण कर रही थी। और यह सब Gandhi ji की नीतियों के कारण हो रहा था। गोडसे ने उस वक्त टेंशन में आ गया जब उसको पता चला कि कश्मीर समस्या के बावजूद जिन्ना ने गांधी के पाकिस्तान दौरे की सहमति दी है। अब देखिए, इस कहानी में एक छोटा सा ट्विस्ट है, और वो ट्विस्ट ये है कि जब देश का विभाजन हो चुका है, देश के अंदर पाकिस्तान के द्वारा, पाकिस्तानी सेना के द्वारा कबीले की वेशभूषा में कश्मीर में एंट्री कर ली गई है, उस समय गांधी कहते हैं कि वो पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तान के लोगों को समझाएंगे। वहीं जिन्ना इस बात को स्वीकार कर लेते हैं कि हां गांधी आते हैं तो अच्छी बात है। इससे यह प्रूव होता है कि गांधी अपनी दोनों जगह इमेज सुधारना चाहते थे गोडसे की नजर में। हालांकि गांधी का जो अहिंसा सिद्धांत है, जिसमें वो किसी भी भीषण संघर्ष में पहुंच करके अपनी बातों को मनाने के लिए पहुंचकर अहिंसा के मार्ग को प्रमोट करते थे। गांधी के सिद्धांत आप लोगों ने खूब पढ़े हैं। आज मैं गोडसे का वो पक्ष आपके सामने रख रहा हूं जिसके ऊपर फिल्म भी बनी है, आप हो सके तो समय निकाल कर उसे देखिएगा। उसमें लगा कि यह सब इसलिए हो रहा है क्योंकि गांधी ने मुस्लिमों के प्रति कुछ ज्यादा ही दया का भाव पाल लिया है, हिंदू की भावनाओं की उसे परवाह नहीं है। 315 पन्ने के फैसले में गोडसे और आप्टे की फांसी की सजा बरकरार रखी गई। सजा की तारीख 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तय की गई। उस समय के तत्कालीन गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी के सामने दया याचिका भेजी गई। उसमें कहा गया कि यह जानकारी गोडसे को नहीं है, लेकिन उसे माफ किया जाए। हालांकि दया याचिका खारिज होती है। 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को गोडसे और आप्टे को अंबाला जेल के अंदर फांसी पर लटका दिया जाता है। 12 अक्टूबर को यही गोपाल गोडसे, जिसकी पुस्तकों से आपने जानकारी जुटाई है, विष्णु करकरे और मदनलाल पहवा उम्र कैद की सजा काटकर रिहा हो जाते हैं। अब यह तर्क दिया जाता है कि congress के सदस्यों ने पाकिस्तान को वादे के बावजूद 55 करोड़ रुपए देने का फैसला किया था। अब देखिए यहां पर क्या कहानी है, मैं आपको वो बताता हूं। असल में जब देश का विभाजन हुआ उस समय यह तय हुआ कि reserve bank of India Bharat और पाकिस्तान के लिए एक कॉमन बैंक के रूप में काम करेगी। उस समय के आंकड़ों के अनुसार कई जगह यह जानकारी है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास उस समय 150 करोड़ रुपए थे। डिसीजन हुआ कि 75 करोड़ रुपए इंडिया को और 75 करोड़ रुपए पाकिस्तान को दिए जाएंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे यहां पर किताबें भी बांटी गई थी, सामान भी बांटा गया था, सेना भी बांटी गई थी, टीमें भी बांटी गई थी, सब बटा था तो पैसा भी बटेगा। लेकिन पाकिस्तान को विभाजन के समय पहले 20 करोड़ रुपए ही दिए गए, 55 करोड़ रुपए आरबीआई ने रोककर यह कहा कि जब आपको जरूरत पड़े उस समय आप हमसे लेते रहना, क्योंकि हम अगले एक साल तक कॉमन बैंक के रूप में काम करेंगे। अब हुआ कुछ यूं कि देश की आजादी के तुरंत बाद ही कुछ ही समय बाद पाकिस्तान की सेना ने कबीलों की वेशभूषा में कश्मीर पर चढ़ाई कर दी। कश्मीर पर चढ़ाई कर दी तो यह बात congress के तत्कालीन नेताओं को पसंद नहीं आई।
फैसला किया गया कि पाकिस्तान के बचे हुए 55 करोड़ रुपए उसे नहीं दिए जाएंगे। कहते हैं कि गांधी को यह बात बुरी लगी। उसने कहा कि गांधी को यह बात बुरी लगी और Gandhi ji ने इसका करने के लिए अपना अनशन का व्रत शुरू कर दिया और कहा कि भाई मैं जब तक अनशन पर रहूंगा जब तक पाकिस्तान को उसके 55 करोड़ रुपए नहीं दे दिए जाते। यानी एक तरफ कश्मीर पर चढ़ाई हो रही है और गांधी अपना अनशन करके बैठे हुए हैं। इस वजह से कहता है nathuram Godse कि मुझे लगा कि गांधी ना केवल पाकिस्तान को बनाने वाला था बल्कि उनके द्वारा जो है पाकिस्तानियों के समर्थन में अनशन किया गया था। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान की फौज का जो पक्ष है वो आपने सुना, लेकिन इसके पीछे एक तर्क और दिया जाता है और वो तर्क यह है कि फैसला जो देना था ना कि भाई कब किसको पैसा दिया जाएगा, ना देने का जो फैसला हुआ था, उसके छह दिन बाद तेरह जनवरी को महात्मा गांधी ने बिड़ला हाउस में अनशन शुरू कर दिया था। लोगों का तर्क है कि Gandhi ji ने पाकिस्तान को पचपन करोड़ रुपए देने के लिए अनशन किया था, लेकिन अनशन की घोषणा बारह जनवरी की प्रार्थना सभा में हुई थी और उस समय इस बात का Gandhi ji ने कोई जिक्र ही नहीं किया था कि मैं इसलिए अनशन कर रहा हूं। लेकिन लोगों का मानना है कि Gandhi ji ने वायसराय माउंटबेटन से मुलाकात की थी। माउंटबेटन ने कहा था कि भारत सरकार का यह फैसला राजनीतिक रूप से कमजोर और अविवेकपूर्ण है, यह असम्मानजनक कार्रवाई के लिए वजह बन सकता है। यही बात माउंटबेटन ने सरदार पटेल से भी कही थी। हालांकि सरदार पटेल इस असम्मानजनक शब्द से नाराज हुए। इधर पाकिस्तान ने भी धमकी देनी शुरू कर दी कि अगर भारत अपने समझौते से मुकरता है तो वह अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में चला जाएगा। वक्त के साथ भारत के नेताओं को भी समझ में आने लगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मामला आ गया है, इससे फजीहत हो सकती है, क्योंकि भारत ने पचपन करोड़ रुपए देने के समझौते पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। ऐसी स्थिति में चौदह जनवरी को हुई प्रार्थना सभा में भी Gandhi ji ने चर्चा की, लेकिन कराची से लेकर गुजरात में हुए दंगों पर ही उन्होंने चर्चा की। पंद्रह जनवरी को फिर से कैबिनेट की बैठक होती है और उससे पचपन करोड़ रुपए पाकिस्तान को देने का फैसला किया जाता है। यानी पंद्रह जनवरी को यह फैसला हो चुका था कि पाकिस्तान को पैसे दिए जाएंगे। अब यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि गांधी ने अपनी प्रार्थना सभाओं में एक बार भी यह जिक्र नहीं किया कि मैंने अनशन इसलिए कर रखा है कि मैं पाकिस्तान को पैसे देना चाहता हूं। अब यहां पर कैबिनेट बैठक में Gandhi ji नहीं थे, नेहरू, सरदार पटेल और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे नेता थे। अब यहां पर यह फैक्ट जुड़ता है कि अगर Gandhi ji ने पचपन करोड़ रुपए के लिए ही अनशन किया होता तो पंद्रह जनवरी को उनका अनशन समाप्त हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Gandhi ji का अनशन उन्नीस जनवरी को खत्म हुआ। यानी nathuram Godse का यह तर्क जो है वो वितर्क है कि पचपन करोड़ के लिए Gandhi ji ने अनशन किया था, क्योंकि पचपन करोड़ देने की जानकारी तो पंद्रह जनवरी को ही दे दी गई थी। उन्नीस जनवरी तक फिर Gandhi ji ने क्यों किया, उसके पीछे का कारण यह था कि असल में उन्नीस जनवरी को दिल्ली में सभी धर्मों के प्रतिनिधियों की हिंसा रोकने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। Gandhi ji उस समय देश के विभाजन के समय धर्म के आधार पर जो हिंसाएं हो रही थी उन्हें रोकने के लिए लोगों पर एक मोरल प्रेशर क्रिएट कर रहे थे कि मैं अनशन पर नहीं बैठूंगा तब तक ये लोग दंगा नहीं रोकेंगे, इसलिए वो अनशन पर बैठे थे।
और उनका अनशन तब जाकर समाप्त हुआ जब सभी धर्मों के प्रतिनिधि आपस में मिले और Gandhi ji को मनाने का प्रयास हुआ। यह अनशन दिल्ली में चल रहा था, जो कि हिंसा के खिलाफ था, ना कि पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए देने के खिलाफ। ठीक है, उम्मीद है आपको यह बात समझ में आ रही हो। अब अंत में इस पूरी बात का हम सार आज के समय पर अगर दें, Gandhi ji की हत्या, Gandhi ji की हत्या के पीछे गोडसे का तर्क वो मैंने आपको बता दिया। भारत के इतिहास में कहीं भी गोडसे के बारे में इतनी जानकारी आपको कहीं नहीं मिली होगी। हालांकि हमने आपको पूरे सोर्सेज दिए हैं कि हमने ये जानकारी कहां से ली है। आइंस्टीन ने कभी भी गोडसे के तर्कों को नहीं सुना, लेकिन Gandhi ji को श्रद्धांजलि देते हुए यह बात कही थी कि अंत में वो अपने आदर्शों का शिकार बन गया, अहिंसा के आदर्श। उनकी मृत्यु इसलिए हुई, यह आइंस्टीन ने महात्मा गाँधी जी के बारे में कहा है, क्योंकि अव्यवस्था और अशांति के दौर में उन्होंने खुद के लिए सुरक्षा लेने से मना कर दिया था। किसने? Gandhi ji ने। यह उनका अटल विश्वास था कि बल प्रयोग अपने आप में एक बुराई है, इसलिए जो लोग सबसे ऊंचे न्याय के लिए प्रयास कर रहे हैं उन्हें बल प्रयोग से बचना चाहिए। अपने दिल और दिमाग में विश्वास के साथ उन्होंने एक महान राष्ट्र को उसकी मुक्ति की ओर अग्रसर किया। उन्होंने दिखाया कि लोगों को साथ जोड़ने के लिए राजनीतिक चालबाजी एकमात्र तरीका नहीं है। नैतिक रूप से श्रेष्ठ आचरण का ठोस उदाहरण पेश करके भी लोगों को अपने साथ जोड़ा जा सकता है। विश्व के सभी देशों में महात्मा गांधी की प्रशंसा इसी मान्यता पर टिकी है। साथियों, महात्मा गाँधी जी के लिए केवल एक ही शब्द पर्याप्त है और वो ये है कि आज महात्मा गांधी हर देश में पूजनीय हैं। क्यों पूजनीय हैं? क्योंकि अगर वो चाहते तो देश की आजादी के बाद अपनी सुरक्षा में सारी व्यवस्थाएं लगा सकते थे। अब यह प्रश्न आपके ऊपर बचता है, क्योंकि देश में जब अभिव्यक्ति की आजादी और बोलने की आजादी हो तो उस समय पर लोग गोडसे का पक्ष भी जानना चाहते हैं। और ऐसी स्थिति में आज के सेशन में हमने, चूंकि हमने ये आपके बारे में पहले ही स्वीकार किया है कि Gandhi ji के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ सुना ऑलरेडी है, लेकिन गोडसे क्या सोचता था, क्या लिखता था, वो भी हमने आपके साथ साझा किया है। हो सकता है कि हमने अपनी प्रस्तुति में अपनी पूरी ऊर्जा और पूरा समर्पण रखा हो, फिर भी आपकी भावनाओं को ठेस पहुंची हो। इसके लिए हम पहले से ही आपसे क्षमा प्रार्थी हैं। हमारे द्वारा किए गए किसी भी कृत्य के पीछे हमारा कोई इंटेंशन आपको दुखी करना, आपके पक्ष को कमजोर करना नहीं है। बस आपके सामने एक पक्ष रखना था। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती है और आपको लगता है कि हमने जो आप तक बताने के लिए इतनी मेहनत और समय दिया है, अगर आपको यह पसंद आता है तो इसे जरूर अपने साथियों से साझा करें। चैनल पर नए हैं तो आपके राइट हैंड कॉर्नर पर एक सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, जिसे दबाने का कोई पैसा नहीं लगता, आप उसे दबा सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और बाकी आपकी क्या राय है उसे लिखने के लिए आप पूरी तरह फ्री हैं। मेरी नज़र में गांधी देश के आदर्श हैं। मैं खुद गांधी के बहुत से विचारों से बहुत ज़्यादा प्रेरित हूं और केवल एक बात कहता हूं कि गांधी ने अपने जीवन में ग्यारह व्रत दिए थे। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य जैसे जो व्रत थे उनमें से अगर कोई भी व्यक्ति एक भी व्रत को सात दिन की भी पालना में निभा जाए, सात दिन तक अगर आप में से और हम में से कोई भी व्यक्ति यह निर्णय कर ले कि मैं सात दिन तक सच बोलूंगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि महात्मा गांधी कौन थे जिन्होंने जब से व्रत लिए उसके बाद मरने तक अपने ग्यारह व्रतों की पालना की थी। गांधी को समझना बहुत मुश्किल है, गांधी बनना उससे भी कहीं मुश्किल है। गोडसे का तो सवाल ही नहीं उठता। धन्यवाद। मैंने आपके सामने जो जानकारियां ली हैं उसके सोर्सेज यहां पर हैं, आपको सेशन पूर्ण होने के बाद मिल जाएंगे। बाकी गोडसे की किताब के बारे में जो जानकारी है, पहले महीने पर जो Kukufm का ऑफर है, आप ANKIT50 यूज करके उस लिंक पर क्लिक करके उस किताब को अवश्य सुन सकते हैं, जिसमें गांधी को उसने क्यों मारा उसके बारे में जानकारी दी गई है। अपना ख्याल रखें, बहुत बहुत धन्यवाद। इस कंटेंट को मैं आपके साथ हमारे टेलीग्राम चैनल Ankit Avasthi sir या GK by Ankit Avasthi sir पर साझा करूंगा, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। सेशन बहुत लंबा हो गया, आपको असुविधा हुई होगी, उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। धन्यवाद।